हम तुम तो प्यादे हैं बस क्या मेरे और क्या तेरे क्या मेरे और क्या तेरे और क्या तेरे अलफाज ये किस्सा लिखने वाला तो कोई और है तो इसी के साथ आज की चंद पंतिया मैं शुरू करती हूँ जो इस पर है कि तब तुम याद करोगे मुझको क्योंकि ऐसा होता है ना कि कही ना कहीं कभी ना कभी आप इत्रफाक रखेंगे मेरे इस बात से कि किसी से ये जरूर कहोगा कि मेरे जाने के बाद कि मेरे जाने के बाद तेरा क्या होगा क्योंकि क्या होता है ना दोस्तों किसी के जाने के बाद ही हमें उसकी आहमेत का पता चलता है तो उसी पर मैंने ये आज की लाइने लिखी हैं तो पेशे नज़र करती हूं तब देर रात की कॉफी और आधी रात की महगी कहने से कोई नहीं बनाएगा तब तुम याद करोगे मुझको तब तुम याद करोगे मुझको लाग कहने पर भी जब लखी कोट को आईरन कोई नहीं कराएगा तब तुम याद करोगे मुझको खामोशी के रंग पढ़ना सबको नहीं आता जनाब और अपनी बात समझाने पर भी जब कोई बात तुम्हारी समझ नहीं पाएगा तब तुम याद करोगे मुझको पहले खुद ही अपने रंग में ढाला वो क्या ओता हैं दोस्तों हम किसी को अपने रंग में ढालने की कोशिश करते हैं और जब वो बदल जाता है तो उसके आता है ऐसा कहकर दिल को बहुत दुखाया है और जब मेरे जैसी सादगी दुनिया में कहीं नहीं पाओगे तब तुम याद करोगे मुझको जब मेरा जैसा कोई न मिल पाएगा तब तुम याद करोगे मुझको राद भर अकेले जाक कर राद भर अकेले जाग कर जब गीले करोगे तुम तक्या और सवेरे होने पर तुम्हारे कोई आंक के आंसु नहीं पोछ पाएगा हमारा तुम्हारे सिराने बैठना और सर को तुम्हारा सहलाना याद आएगा तब तुम याद करोगे मुझको खामोशी के 알फाजों का शहर है बाई यह अन्तिम दो लाइने बैचा कोई नहीं जानता यह तो तुमसे जोड़ा शॉक था मेरा की आदफ तुम्हें बनाया था और जब सीने से लगकर भी और जब सीने से लगकर भी धरकन कोई नहीं सुन पाएगा तब तुम याद करोगे मुझको जब मेरा जैसा कोई नहीं मिल पाएगा तब तुम याद करोगे मुझको शुक्रिया